Hello friends, welcome to my channel. कैसे हैं आप सभी लोग? और फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता था कि अभी टेंथ ऑफ अक्टूबर को मेरा बर्थडे गया था, तो मेरे हस्बैंड ने मुझे बोला एक बड़ा सा बॉक्स लेके आए और उन्होंने बोला कि तुम्हारा बर्थडे gift आया है। मैंने कहा इतना लेट किसने बर्थडे gift भेजा है? तो उन्होंने मुझे एक बड़ा सा बॉक्स दिया है, थमा दिया इतना बड़ा बॉक्स, और उन्होंने बोला तुम्हारा लेट बर्थडे gift किसी ने भेजा है। और यस, बर्थडे gift के नाम पर कौन खुश नहीं होता, मैं बहुत खुश हो गई थी। और अब मैं इसको आपको खोल कर दिखाती हूँ। इन्होंने मुझे बुद्धू बनाया, ये किसी ने बर्थडे gift नहीं भेजा था, ये मुझे किसी ने ऐसे gift किया था। तो मैं आपको दिखाती हूँ इसके अंदर।
तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं इस प्रोडक्ट को आपको दिखा देती हूँ। ये है डर्मा का hand held wireless vacuum cleaner और ये अंदर से भी कैसे वो सारी चीज़ें मैं आपको डिटेल में दिखाऊंगी। और ये देखिए, बाहर जैसे पिक्चर में देखने से आपको पता चल गया होगा कि इसके साथ अलग अलग अटैचमेंट आने वाले हैं, अलग अलग हाइट का हो जाएगा ये, ठीक है। तो अब हम इसको अंदर से अच्छी तरह देख लेते हैं। और इसको अंदर से खोलने पर ये कुछ इस तरह से है। ये मैंने इसको पहले खोल लिया था, ये पूरा अच्छे से पैक था, तो बाकी एक्स्ट्रा कवरिंग मैंने निकाल दी थी। मेन मेन चीज़ें मैं दिखा देती हूँ। यहाँ पर इसका मैनुअल है ये, तो इसमें सारे पार्ट्स नाम के साथ लिखे हुए हैं, इनको किस तरह से अटैच करना है, किस तरह से फंक्शन करते हैं, किस तरह से निकालना है, सब कुछ इस मैनुअल के अंदर। तो इससे आपको हेल्प मिल जाने वाली है। और अब हम इसका एक एक पार्ट निकाल के देखते हैं। तो ये देखिए, इसके अलग अलग अटैचमेंट्स होंगे, जैसे कि बाहर भी जो पिक्चर थी उससे मुझे समझ आ गया था। तो ये दो अटैचमेंट थे, इनको निकाल लेते हैं। ये जो थर्ड है ये है इसका मेन, जिसमें जिससे Vacuum वगैरह क्रिएट होगा। ये है आपका मेन जो हैंड हेल्ड वाला Vacuum Cleaner है, उसका काम करेगा। तो इसमें आपको दिख गया होगा। और ये इसका साइड में बटन, इसको आप दबाते हैं तो ये ऑन हो जाता है। और इसमें ऊपर लाइट्स दिख रही होगी ब्लू कलर की, वो ये दिखाती है इसका जो ये कितना चार्ज है। और ये जो आगे ये ग्लास वाला एरिया है, इसमें आपका धूल मिट्टी इकट्ठा हो जाती है, जिसको आप अलग से निकाल के क्लीन कर लेते हैं। वो भी मैं आपको दिखाऊंगी डिटेल में बाद में, ठीक है। और उसको रख देते हैं। उसके बाद इसका एक और अटैचमेंट निकलता है, वो कुछ इस तरह से है। इसको भी मैं आपको अटैच करके दिखाऊंगी। और देख लेते हैं इसमें क्या क्या है। और हाँ, ये देखिए, इसके आगे इस तरह से सॉफ्ट ब्रश है और इस तरह का है, जो कि फर्श पे से आसानी से एक एक छोटे छोटे जो पार्टिकल्स होते हैं उनको भी सक्शन करने में हेल्प करेगा एक। तो कुछ इस तरह का था ये पार्ट। और ये कि ये आपको स्टिक मिल जाती है। स्टिक से वही आप इसकी हाइट को बढ़ा सकते हैं कि आपको कितनी हाइट का रखना है। छोटा यूज़ करना है तो छोटा रखिए और हाइट बढ़ाना है तो इससे आप बढ़ा सकते हैं, ठीक है। तो अब ये लास्ट में निकलता है इसका चार्जर, और जब इसकी बैटरी लो हो जाती है तो आप इसको चार्ज कर सकते हैं इसके हेल्प से, ठीक है। तो ये इसके सारे पार्ट्स हमने निकाल लिए हैं और हम देखते हैं इसको कैसे अटैच करना है। तो ये जो Vacuum Cleaner था, इसके पहले मैंने इसकी स्टिक अटैच की, तो दोनों पार्ट्स आप देख रहे हैं, इसमें दो ये निकली हुई हैं पिंस और उसमें भी दो होल दिख रहे हैं। तो बस इनको इसमें फ़िक्स कर देना, बड़ी आसानी से फिक्स हो गया था। एक अटैचमेंट इधर हो गया है और दूसरा जो पार्ट है इसके साथ जो बाकी के अटैचमेंट है आप उनमें से कुछ भी फिक्स कर सकते हो। मैं सबसे पहले इस वाले पोर्शन को फिक्स करूँगी। तो ये देखिए मूव हो जाता है, ठीक है। आपको जैसे भी जिस भी घर के कोने में आपको करना है आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो इसमें भी दो गोल्डन कलर की पिन निकली हुई हैं, इनको भी इस तरह से होल में आप अटैच कर दोगे, ये भी बहुत ईजीली हो गया। और ये देखने में आप देख सकते हैं इसकी लेंथ बढ़ गई और इस तरह का हो गया है। तो एक तो आप इस तरह से यूज़ कर सकते हैं इसको सफाई करने के लिए।
और फ्रेंड्स अब क्या है, मैं सफाई करने के लिए अपना जो घर का नीचे वाला पोर्शन है वहाँ पर आ गई। जैसे आपको पता है यहाँ पे कुछ टाइम पहले सामान वामान रखा हुआ था और अभी भी है यहाँ पर, जिम जैसे शिफ्ट हुआ था तो कुछ कुछ सामान है। तो यहाँ पर मैं आपको क्लीन करके दिखाऊँ क्योंकि यहाँ पर थोड़ा धूल वगैरह है ज़्यादा, भी इस एरिया की क्लीनिंग नहीं हुई है। तो आप देख सकते हैं फ्लोर पे जैसे कि धूल थी वो किस तरह की हो गई। यहाँ पर एक पुराना मैट्रेस पड़ा हुआ था, उसको भी आप देख सकते हैं जो धूल है उसको किस तरह से सक्शन कर रहा है अंदर की तरफ, ठीक है। और आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा धूल है तो उसको अच्छे से क्लीन कर रहा है। हाँ, आप देख सकते हैं थोड़ी ज़्यादा धूल है तो थोड़ा सा आपको एक दो बार करना पड़ रहा है, लेकिन ये अच्छे से साफ़ कर रहा था। और जो धूल होती है वो इसकी इस वाले एरिया में ऐसे इकट्ठी हो जाती है जिसको आपको बाद में करना होता है क्लीन, ठीक है। तो ये इस तरह से हमने यूज़ कर लिया और इसको निकालना बेहद आसान है। आप थोड़ा सा फोर्स लगा के खींचेंगे ना इसको तो ये निकल जाता है, ठीक है। और अभी इसका जो दूसरा वाला पोर्शन है नीचे वाला, उसको भी देखिए मैंने इस तरह से निकाल लिया है थोड़ा सा फोर्स लगा के। और अब इसका एक दूसरा अटैचमेंट है उसको मैं अटैच कर देती हूँ। बस इसको ऐसे ही इसके अंदर डाल देते हैं तो ये अटैच हो जाता है। और इसके साथ ही जो ब्रश वाला एरिया है आपको इसे आगे फिक्स करना है या पीछे, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, आपको जैसे भी सफाई करनी है। तो देखिए कुछ इस तरह का एरिया हो रखा था नीचे, यहाँ पे मकड़ी का जाला बना हुआ था और ये फर्श है, इस पर धूल हो। तो मैं ये सारी चीज़ें आपको करके दिखा रही हूँ। जो बिल्कुल ही एरिया गंदा हो रखा था उसको आपके सामने क्लीन करके दिखा रही हूँ इससे। तो आपकी मर्ज़ी है अटैचमेंट आप कौन सा यूज़ करेंगे, कौन सा आपको इजी लगता है। और ये कुछ सोफ़े के कवर पे जो इस तरह से धूल लगी हुई थी तो उसको मैं कर रही हूँ। इनफैक्ट बल्कि पता है क्या, इसको मैंने रिकॉर्ड करने के लिए ना इसको ऐसे ही छोड़ दिया था मैंने कहा वैसे ही मैं ऐसे ही करके दिखाएंगे, वरना वैसे तो ये वाली तो चीज़ें साफ़ होती रहती हैं, पर इसकी वजह से मैंने थोड़ा सा इसको छोड़ दिया था एरिया को। तो आप देख सकते हैं अच्छे से धूल को खींच रहा है अपने अंदर, ठीक है। और जो इसके बाद अलग अटैचमेंट है उसको भी मैं अटैच करके दिखाऊंगी, स्मॉल वाला है, ठीक है। तो आप इसको आपकी जो कार होती है, कंप्यूटर होते हैं, उन सब जगह पे आप यूज़ कर सकते हैं, छोटे छोटे एरियाज़ में भी। और यहाँ पर ही थोड़ा सा गंदगी गिरी हुई थी उसको मैंने सक्शन किया और ये शीशे पर इस तरह से, तो मतलब जहाँ तक मैं दिखा सकती थी आपको मैंने दिखाया कि आप क्या क्या चीज़ें साफ़ कर सकते हो। और देखिए धूल इसके अंदर आके इकट्ठा हो गई है, इसको आप इजीली निकाल सकते हैं और इसको दोबारा से साफ़ करके आप इसको लगा देंगे। मैंने भी बस इतना ही यूज़ किया तो मैं इसको इतना ही साफ़ कर लूँगी, ठीक है। आप इसको पूरे अच्छे से सफाई करके भी मतलब और भी अभी इसमें जो धूल मिट्टी है वो इकट्ठा हो सकती है।
का जो भी शॉर्ट वाला पार्ट है वो मेरे हाथ में है, अभी गंदा है, मैंने इसको भी क्लीन नहीं किया अच्छी तरह से, ठीक है। तो ये जो Vacuum Cleaner है आपने देख लिया कि आप इसको अपनी लेंथ के अकॉर्डिंग लंबा भी कर सकते हैं, अलग अलग इसमें साथ में अटैचमेंट मिल जाते हैं, वो सब चीज़ें हैं। तो ये Vacuum Cleaner किस तरह सफाई करता है वो भी आपने देख लिया। और जैसे कि अब दिवाली आ रही है तो हमारी दिवाली की सफाई शुरू होने वाली है, तो मैं आपको बोलूँगी कि आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिए। बस मैं तो कहूँगी आप इसको अभी ख़रीदने के लिए आप ऑर्डर कर दीजिए, इसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, वहाँ से जाकर देख सकते हैं, इसको बाई कर सकते हैं, इसको ऑर्डर कर सकते हैं, ठीक है। तो बस यही था आज का वीडियो। आई होप आपके लिए हेल्पफुल रहेगा ये Vacuum Cleaner, ठीक है। हैंडी है काफ़ी, आप इसको ज़रूर लेके देखें, ठीक है।
तो बस यही था आज का वीडियो, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।